Hello and welcome dear students, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये Class 7 का हिंदी बुक है, Ch 10 है और इस चैप्टर का नाम है AlpsParvat पर रेलवे स्टेशन। आल्प्स पर्वत स्विट्जरलैंड में स्थित है। यहाँ पे लिखा हुआ है स्विट्जरलैंड के मध्य दक्षिणी भाग में स्थित है और स्विट्जरलैंड विश्व में अपनी प्राकृतिक सुंदरता के लिए विख्यात है। इसकी सुंदरता पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करती है। लोग प्राकृतिक सुंदरता का आनंद लेने के लिए, छुट्टियां बिताने के लिए या कभी-कभी शहर के शोर शराबे से परेशान होकर ऐसे जगहों पर चले जाते हैं। और एक हकीकत यह है कि हम जैसे लोग, मतलब साधारण फैमिली के लोग ऐसी जगहों पे नहीं जा पाते, तो हम लोग इसकी सुंदरता इस तरह के चैप्टर पढ़कर ही इसका आनंद उठाते हैं। तो आइए हम लोग इस चैप्टर को पढ़कर देखते हैं। आल्प्स पर्वतों की श्रृंखला यूरोप की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है। यंगफ्राउ इसी आल्प्स पर्वत श्रृंखला का सबसे ऊंचा शिखर है। इसकी ऊंचाई 4158 मीटर है। बर्फ से ढके होने के कारण इस पर्वत शिखर की सुंदरता विश्वविख्यात है। यह शिखर स्विट्जरलैंड के मध्य दक्षिणी भाग में स्थित है। यह स्थल पर्यटकों, खेल प्रेमियों और रोमांच प्रिय व्यक्तियों के लिए विशेष प्रिय है। यूरोप के सबसे ऊंचे, ऊंची पर्वत श्रृंखला, तो यूरोप जो है एक महादेश है। एशिया से ये पहले सटा हुआ था, उस समय यूरोप और एशिया को मिलाकर यूरेशिया बोला जाता था, लेकिन यूरोप जो है अब अलग हो गया है और एशिया अलग हो गया है। तो एशिया में सबसे ऊंचा पर्वत हिमालय जिस तरह से है, उसी तरह से यूरोप में आल्प्स पर्वत जो है वहाँ का सबसे ऊंचा पर्वत है, जिसमें यंगफ्राउ वहाँ का सबसे ऊंचा शिखर है। जिस प्रकार से एशिया में एवरेस्ट सबसे ऊंचा शिखर है, तो उसकी ऊंचाई यहाँ पे बतलाया गया है 4158 और एवरेस्ट की ऊंचाई 8000 प्लस है, 8000 से ज़्यादा है। और यह भी बर्फ़ से ढका रहता है, मतलब ये जो यंगफ्राउ है वह बर्फ़ से ढका रहता है और ये एवरेस्ट जो है वो भी बर्फ़ से, बर्फ़ से ढका रहता है। ये स्विट्जरलैंड के मध्य दक्षिणी भाग में स्थित है। यहाँ पे पर्यटक लोग इसकी सुंदरता को देखने के लिए अक्सर जाया करते हैं। खेल प्रेमी, रोमांच प्रिय व्यक्ति, वैसे लोग भी वहाँ पे विशेषकर जाया करते हैं। सबसे आश्चर्य की बात तो यह है कि स्विस इंजीनियरों ने इस पर्वत शिखर पर रेल लाइन बिछाकर यंगफ्राउ के पास यंगफ्राउ पोख नामक रेलवे स्टेशन का निर्माण कर दिया है। इसका निर्माण आज से लगभग 100 वर्ष पूर्व किया गया था। इस स्टेशन की ऊंचाई 3454 मीटर है तथा संपूर्ण स्टेशन व सारी रेल लाइन गुफा के अंदर बनाई गई है। जैसा कि यहाँ पे बतला रहा है, स्विस इंजीनियर हो गए, तो स्विस इंजीनियर मतलब हो गया कि स्विट्जरलैंड के जो लोग होते हैं उसको स्विस बोला जाता है। तो वहाँ के जो इंजीनियर हैं उन लोगों ने वहाँ पे रेल लाइन बिछा दिया है। तो रेल लाइन बिछाने का कारण यही है कि वैसे जगहों में आसानी से घूमना फिरना, उसकी सुंदरता को देखना मुमकिन नहीं है, इसीलिए रेल लाइन बिछाया गया है ताकि लोग आसानी से यहाँ आकर इसकी सुंदरता को देख सकें।
वहाँ का जो स्टेशन बनाया गया है तो उसी के नाम से दिया गया है यंगफ्राउ शिखर का नाम है तो उसी के नाम से दिया गया है यंगफ्राउ पोख। यहाँ पे पोख लिखा हुआ है लेकिन आगे और जहाँ पे लिखा हुआ है योख लिखा हुआ है, यंगफ्राउ योख। अब इसमें से ये दोनों में से कोई एक नाम सही होगा। इस नाम से रेलवे स्टेशन बनाया गया है और यह स्टेशन 100 साल पहले ही बनाया गया था और इसकी ऊंचाई मतलब ज़मीन से लेके तीन हज़ार चार सौ चौवन मतलब लगभग साढ़े तीन हज़ार मीटर ऊंचाई पर बनाया गया है और संपूर्ण स्टेशन गुफा के अंदर है, सारा रेल लाइन जो है गुफा के अंदर बनाया गया है। जब स्टेशन की बाहरी सतह बर्फ से ढकी रहती है तब स्टेशन के अंदर आरामदायक तापमान बना रहता है। इस रेल लाइन पर यात्रा करते समय सुंदर घाटियों, झीलों, झरनों, वनों आदि के मनोहारी दृश्यों को देखने से ऐसा प्रतीत होता है मानो कल्पना लोक की सैर कर रहे हों। दो घंटे की इस रेल यात्रा के एक एक क्षण का आनंद लिया जा सकता है। तो वहाँ पे जो स्टेशन बनाया गया है गुफा के अंदर, तो वहाँ ऊपर में जो है काफ़ी बर्फ़ जमा रहता है। तो जब काफ़ी सारा बर्फ़ जम जाता है तो वैसी स्थिति में गुफा के अंदर आरामदायक तापमान होता है, लोगों को ज़्यादा परेशानी नहीं होता है। और इस लाइन में सफ़र करने से आपको बहुत सारी सुंदर चीज़ें देखने को मिल जाता है, जो प्राकृतिक चीज़ें हैं, सुंदर घाटियाँ, झील है, झरने हैं। ये सारी चीज़ें देखने के बाद ऐसा लगता है कि कोई कल्पना लोक में हम लोग घुस गए हैं। और यह यात्रा जो है ज़्यादा लंबा का नहीं है, ये दो घंटे का है, लेकिन दो घंटा भी कम नहीं है। इसका एक एक चीज़ का आनंद लिया जा सकता है। इसके आगे दिया हुआ है इंटरलेकिक को स्विट्जरलैंड का सबसे सुंदर झीलों वाला नगर माना जाता है। तो इंटरलेकिक जो है वहाँ का एक नगर है, बहुत बड़ा शहर बोल सकते हैं। यहाँ एक नहीं बल्कि दो दो झीलें हैं, तुन झील और ब्राइज झील। तो इसको नाम को याद रख सकते हैं, ये आगे क्वेश्चन में भी दिया हुआ है, दो झीलों का नाम पूछा गया है। ये दोनों एक प्रकार से दूज के चांद अथवा मोती की माला का आकार बनाती है। इन दोनों झीलों के बीच यह इंटरलेकिक नगर बसा हुआ है। यह नगर सुंदर पहाड़ियों से घिरा हुआ है। इन पर्वतों की छाया जब इन झीलों के निर्मल जल पर पड़ती है तो वातावरण बहुत रंगीन हो जाता है। यहाँ दो रेलवे स्टेशन है, इंटरलेकिक वेस्ट और इंटरलेकिक ऑस्ट। जैसे कि यहाँ पे बतलाया गया है कि दो झील यहाँ पे जो है इस शहर को और भी सुंदर बना देता है और इन दोनों झीलों के बीच में ही ये इंटरलेकिक शहर बसा हुआ है और पहाड़ियों से घिरा हुआ है। और झीलों में जब इन पर्वतों की छाया दिखाई पड़ती है तो यहाँ का वातावरण काफ़ी रंगीन सा, मतलब सुंदर सा लगने लगता है। यहाँ पे दो स्टेशन दिया गया है, एक इंटरलेकिक वेस्ट के नाम से और इंटरलेकिक ओस्ट के नाम से दिया गया है। यंगफ्राउ की यात्रा इंटरलेकिक ओस्ट से ही आरंभ होती है। यात्रा के दौरान दो बार गाड़ी बदलने के उपरांत लगभग दो घंटे के बाद यूरोप के सबसे ऊंचे रेलवे स्टेशन पर पहुंचा जा सकता है। यंगफ्राउ की यात्रा करने के लिए सबसे प्रथम स्टेशन जो होता है वो इंटरलेकिक से ही शुरू होता है और वहाँ से दो बार गाड़ी बदलनी पड़ती है सबसे ऊंचे रेलवे स्टेशन पर पहुंचने के लिए। स्विस रेलों की यह विशेषता है कि वे अत्यंत आरामदायक व तीव्रगामी हैं और नियत समय पर चलती है। लगभग सभी रेलें वातानुकूलित होती है और इनके डिब्बों का रंग भी मनभावन होता है।
तो वहाँ के रेल जो होता है उसका विशेषता बतलाया है कि वे काफ़ी आरामदायक होते हैं, किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं होता है और काफ़ी तेज़ गति में वे सारी रेल चलते हैं और अपने समय पे चलते हैं। कई बार हम लोग यहाँ देखते हैं कि अक्सर ट्रेन इतना घंटा लेट है, इतना घंटा लेट है, वहाँ इस तरह से नहीं होता। वहाँ पे सारी ट्रेनें जो है अपने समय पे चलती है और सभी ट्रेनें वातानुकूलित का मतलब है कि सभी ट्रेनें एसी वाला बोगी होता है, एसी वाला डब्बा होता है। और डिब्बे के बाहर जो होता है उसमें इस तरह का कलर होता है जो देखने में काफ़ी सुंदर लगता है, मनभावन होता है। इंटरलेकेन ओस्ट से चलने के लगभग आधा घंटे के बाद ट्रेन लॉटर ब्रूनेन नामक स्टेशन पर पहुंचती है। यह एक पर्वतीय स्थल है जो सागर तल से सात सौ छियानवे मीटर की ऊंचाई पर है। इस मार्ग में हरी भरी पहाड़ियों, वनों, झरनों आदि की भरमार है। लॉटर ब्रूनेन को झरनों का गढ़ कहा जा सकता है क्योंकि इस क्षेत्र में कम से कम बहत्तर बहत्तर झरने हैं जो ऊंचाई से अपनी अथाह जल राशि नीचे बिखेरते रहते हैं। तो वहाँ से इंटरलेकेन ओस्ट से चलने के आधा घंटे बाद जो है एक स्टेशन मिलता है जिसका नाम है लॉटर ब्रूनेन और यह ज़्यादा ऊंचा नहीं है लेकिन सागर तल से सात सौ छियानवे लगभग 800 मीटर ऊंचाई पर है। और वहाँ पे आपको कई प्राकृतिक सुंदरता देखने को मिल जाएगा जिसमें से हरी भरी पहाड़ियाँ हैं, वन है, झरना है, ये सारी चीज़ें वहाँ पे भरा हुआ है, ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगा। इसके बाद इसको झरनों का गढ़ कहा जाता है। इसके पीछे कारण यह है कि इस क्षेत्र में लॉटर ब्रूनेन के क्षेत्र में 72 झरने हैं जो हमेशा ही जल को बिखेरते रहते हैं। यहाँ से ट्रेन बदलने के बाद दूसरी ट्रेन क्लाइन साइडेग नामक अति सुंदर पर्वतीय रेलवे स्टेशन तक जाती है। इस स्टेशन की ऊंचाई दो हज़ार इकसठ मीटर है। इस स्थान को आल्प्स की बर्फीली चोटियों तथा हरी भरी चरागाहों का संगम स्थल कहा जा सकता है। यहाँ स्वस्थ और सुंदर स्विस गायें चरती हुई देखी जा सकती है। यहाँ हाइकिंग करते हुए पर्वतारोही मिल जाते हैं। क्लाइन साइडेग में एक बार फिर रेल बदली जाती है। कुछ बर्फीली पहाड़ियों से गुजरने के बाद रेलगाड़ी शीघ्र ही लंबी गुफा में प्रवेश कर जाती है तथा अंदर ही अंदर अपनी मंजिल की ओर बढ़ती जाती है। सबसे पहले जब आप ट्रेन यहाँ बदलते हैं, दूसरी ट्रेन में चढ़ते हैं तो क्लाइन साइडेग नाम का एक रेलवे स्टेशन मिलता है और इसकी ऊंचाई दो हज़ार इकसठ मीटर है। और इस स्थान में बर्फीली चोटियाँ हैं और हरी भरी मतलब जंगल भी है जहाँ पे कई सारे जानवरों को आप चरते हुए देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ बतलाया गया है। स्विस गायें चरती हुई देखी जा सकती है, तो वहाँ पे आप स्वस्थ और सुंदर गायें जो है चरते हुए आप देख सकते हैं। यहाँ पे कुछ ऐसे लोग मिल जाएंगे जो पर्वत चढ़ते हैं, पर्वतारोही मतलब पर्वत चढ़ने वाले लोग। और उसके बाद जो है क्लाइन साइडेग में ही फिर से एक बार और ट्रेन बदलनी पड़ती है। और जब आप ट्रेन बदलते हैं फिर कुछ बर्फीली पहाड़ियाँ मिलती है। उसके बाद तुरंत ही एक लंबी गुफा में रेल प्रवेश कर जाती है और उस गुफा के अंदर ही चलती रहती है।
और आगे यहाँ पे दिया हुआ है, गुफा के अंदर जब चलते रहती है तो फिर गुफा के अंदर ही अंदर चलती रेल आइसमीर नामक रेलवे स्टेशन पर पहुँचती है। अब आगे जो है गुफा के अंदर लंबे समय तक चलने के बाद एक स्टेशन आता है आइसमीर नाम का, और इसकी ऊंचाई दिया हुआ है 3160 मीटर है। यह स्टेशन AlpsParvat के एक अन्य प्रमुख शिखर मोंक के नीचे है। यहाँ से शीशे के बाहर देखने पर आल्प्स की निराली छवि के दर्शन होते हैं। और यह स्टेशन की बात कर रहा है, आइसमीर स्टेशन जो है वो एक प्रमुख शिखर है, उसके नीचे बना हुआ है। और वहाँ से आप ट्रेन के शीशे से बाहर जब देखते हैं तो आपको सुंदरता, प्राकृतिक सुंदरता दिखाई पड़ती है। इसके बाद रेलगाड़ी अपने अंतिम पड़ाव अर्थात यंगफ्राउयोख पहुंचती है। यहाँ पहुंचकर ऐसा लगता है मानो किसी बर्फ की नगरी में पहुंच गए हों। इसके बाद यहाँ से आइसमीर से चलने के बाद अपने अंतिम पड़ाव मतलब दो घंटे का उसका यात्रा कंप्लीट हो जाता है। और अंतिम पड़ाव जो है अंगफ्राउयोख जो है वही है अंतिम पड़ाव। यहाँ पे पहुँचते हैं और वहाँ जब पहुँच कर देखते हैं तो चारों तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ दिखा देते हैं, क्योंकि ये बहुत ही ऊंचाई पे है। अब देख रहे हैं आइसमीर जो है वह इतनी ऊंचाई पे है, तो फिर ये अंतिम ऊंचाई पे पहुंच जाता है और वहाँ जितना ज़्यादा ऊंचा पे पहुंचते हैं उतना ज़्यादा बर्फ़ हम लोग को मिलता है। रेलवे स्टेशन पूरी तरह से पहाड़ के अंदर गुफा में है, तो इतनी ऊंचाई पे बाहर में स्टेशन रहना मुमकिन नहीं है, क्योंकि वहाँ इतनी ज़्यादा ठंड होगी कि लोग वहाँ रह नहीं पाएंगे। इसीलिए रेलवे स्टेशन गुफा के अंदर है। गुफा के अंदर सूर्य का प्रकाश तो नहीं पहुंचता, अतः बिजली की सहायता से सारा स्टेशन प्रकाशवान बना रहता है। तो गुफा के अंदर, किसी भी गुफा के अंदर सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच सकता, लेकिन बिजली के लाइट से वहाँ उजाला किया जाता है। गाड़ी से उतरकर पर्यटकों का काफिला अपनी मंजिल की ओर रवाना हो जाता है। बर्फीली हवा से बचने के लिए पर्यटक जैकेट, बर्फ तथा स्कीइंग के जूते, टोपे आदि पहने होते हैं। तो वहाँ पे पहुँचने के बाद, अंतिम पड़ाव, अंतिम स्टेशन पहुँचने के बाद पर्यटक जो होते हैं वहाँ से निकलते हैं और वहाँ से जहाँ भी घूमने के लिए स्थान बना हुआ है वहाँ वे निकल जाते हैं। और वहाँ काफ़ी ठंड हवा चलती है, चारों ओर बर्फ़ है तो ठंड हवा ही चलेगी। उससे बचने के लिए लोग जैकेट लेते हैं और वैसे जूते लेते हैं जो बर्फ़ में आसानी से चला जा सके, टोपियाँ पहन लेते हैं। इस तरह से मतलब जो लोग वहाँ पे गए हैं वे लोग विशेष करके जान सकते हैं ऐसी जगहों में। यदि मौसम अच्छा हो तो उत्तर दक्षिण, पूर्व पश्चिम चारों ओर अनंत सफ़ेदी के दर्शन होते हैं। स्कीइंग करने वाले अपनी स्की का सामान लेकर आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ पर पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए कुत्तों द्वारा खींची जाने वाली स्कीमों गाड़ियाँ भी होती है। इन पर बैठकर पर्यटक भरपूर आनंद लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे बतला रहा, मौसम अगर अच्छा हो तो फिर ये सारी चीज़ें आपको दिखाई पड़ेगी। चारों ओर सफ़ेदी मतलब चारों ओर बर्फ़ ही दिखाई पड़ेगी। स्कीमों गाड़ियाँ जो होती है वो गाड़ी होती है, तो वो सिर्फ बर्फ़ पे फिसलती है और उसको खींचने वाले कुत्ते होते हैं। इसके अलावा लोगों के पास स्की जो करने वाले लोग होते हैं, स्कीइंग करने वाले, तो वो पैरों में लंबे लंबे से बना बांध लेते हैं और उस बर्फ़ पे फिसलते जाते हैं। हाथों में दो डंडे ले लेते हैं और फिर वो फिसलते जाते हैं काफ़ी तेज़ी से, उसका आनंद लेते हैं। इसके अलावा कई लोग जो है स्कीमो गाड़ियाँ, फिसलने वाली गाड़ियाँ जो होती है उस पर बैठकर उसका फिसलने का आनंद लेते हैं। यंगफ्राउयोक स्टेशन पर ही स्पिक्स नामक मौसम संबंधी अनुसंधान वेधशाला का निर्माण किया गया है। यहाँ पर्यटक लिफ्ट के द्वारा जा सकते हैं। इस वेधशाला की ऊंचाई 108.6 मीटर है। यहीं पर हाई विमान, मौसम विज्ञान तथा खगोल शास्त्र संबंधी अनुसंधान किए गए हैं। तो वहाँ पे एक ऐसा स्पिक्स नाम का अनुसंधान केंद्र है जहाँ पे मौसम की जानकारी हमेशा बतलाते रहता है, क्योंकि बर्फीली इलाका है, मौसम की जानकारी हमेशा रखना जरूरी है। किसी तरह की खतरनाक मौसम हो इससे पहले लोगों को सावधान कर दिया जाता है, लोग सुरक्षित स्थानों पे चले जाते हैं। तो यहाँ पे जाने के लिए लिफ्ट के द्वारा जाया जा सकता है। इसकी ऊंचाई वहाँ से अधिक नहीं है, लेकिन ये ऊंचाई ज़मीन से नहीं बतला रहा है, उस पहाड़ से बतला रहा है। इसके अलावा वहाँ पे और भी कई अनुसंधान केंद्र हैं, जैसे कि हाई विज्ञान, मौसम विज्ञान तथा खगोल शास्त्र, ऐसे और भी अनुसंधान केंद्र वहाँ पे बने हुए हैं। तो यहाँ पे यह चैप्टर कंप्लीट हो गया है। आइए देखते हैं क्या क्वेश्चंस दिया हुआ है इसमें। सबसे पहले यहाँ पे शब्दार्थ दिया हुआ है, जो कि हिंदी इंग्लिश दोनों में दिया रहता है। इसको आप लोग एक दो बार जरूर पढ़ लें। यहाँ पे शब्दार्थ के शेष भाग दिया हुआ है। क्वेश्चन नंबर टू जो इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन है, और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री में बताओ करके दिया हुआ है क्वेश्चन। जिसमें पूछा गया स्विट्जरलैंड के दो रेलवे स्टेशनों के नाम लिखो। तो रेलवे स्टेशन कई सारे वहाँ पे बतलाए गए, तो उसमें से दो लिखना है, दो झीलों के नाम लिखना है। स्कीमो गाड़ी क्या होती है, उसे कौन खींचते हैं, तो उसे कुत्ते खींचते हैं और वो बर्फ़ पे फिसलने वाली गाड़ी होती है। तो इसका आंसर आप लोगों को आगे मिल जाएगा। इसके अलावा भाषा अध्ययन से दिया हुआ है, इसमें यह प्रत्यय लगाकर दो शब्द बनाओ, इसका भी आंसर आगे दिया हुआ है। इसके अलावा इसमें और क्या क्वेश्चन दिया हुआ है, वान प्रत्यय लगाकर पांच शब्द बनाने के लिए कहा गया है। यहाँ पे दो शब्द ऑलरेडी दिया हुआ है, इसमें एक दो तीन चार, इसमें और चार शब्द बनाने हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री में वचन परिवर्तन करके फिर से लिखने के लिए कहा गया है। जैसे कि यह वाक्य बहुवचन में लिखा हुआ है, इसको आप एक वचन में लिख सकते हैं, जैसे पर्यटक के पास एक वस्तु थी। तो इस तरह से इसका आंसर लिखा जा सकता है। इसको प्लूरल से सिंगुलर बनाना है, बहुवचन से एक वचन बनाना है। तो इसको आप स्वयं कर सकते हैं। भाव वचन संज्ञा बनाओ, ऊंचा से ऊंचाई हो गया, लंबा से लंबाई हो गया, सुंदर से सुंदरता और योग्य से योग्यता। तो इसको आप स्वयं बना सकते हैं। और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फाइव जो दिया हुआ है, शब्दों को अपने वाक्यों में प्रयोग करो। तो ये जो शब्द दिए हुए हैं इसको वाक्य में बदल लेना है। तो जो वाक्य मैं बना के आप लोगों को देता हूँ वह कोई ज़रूरी नहीं है कि उसी वाक्य को आप लिखें, आप खुद भी उस वाक्य को बना सकते हैं और एग्जाम में भी वैसा कर सकते हैं। इससे क्या होगा, आपका नंबर बिल्कुल भी नहीं कटेगा और जो मैं देता हूँ उसको भी लिख सकते हैं, उससे भी नंबर नहीं कटने वाला है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के देता हूँ।
यह है चैप्टर टेन का क्वेश्चन आंसर। यूरोप की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला कौन सी है? आल्प्स पर्वतों की श्रृंखला यूरोप की सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है। आल्प्स पर्वत श्रृंखला का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? इसकी ऊंचाई कितनी है? यंगफ्राउ आल्प्स पर्वत श्रृंखला का सबसे ऊंचा शिखर है। इसकी ऊंचाई चार हज़ार एक सौ अंठावन मीटर है। यंगफ्राउ योख स्टेशन की क्या विशेषताएं हैं? यंगफ्राउ योख स्टेशन का निर्माण लगभग 100 वर्ष पूर्व हुआ था। इसकी ऊंचाई तीन हज़ार चार सौ चौवन मीटर है तथा संपूर्ण स्टेशन व सारी रेल लाइन गुफा के अंदर बनाई गई है। यहाँ यात्रा करते समय इसके मनोहारी दृश्यों को देखकर ऐसा प्रतीत होता है मानो कल्पना लोक की सैर कर रहे हों। इंटरलेकेन को झीलों वाला नगर क्यों कहा जाता है? इंटरलेकेन को स्विट्जरलैंड का सबसे सुंदर झीलों वाला नगर माना जाता है। यहाँ दो झीलें हैं, तुन झील तथा ब्राइट झील। इन दोनों झीलों के बीच यह इंटरलेकेन नगर बसा है। स्विस रेलों की क्या विशेषताएं हैं? स्विस रेलों की यह विशेषता है कि वे अत्यंत आरामदायक व तीव्रगामी हैं और नियत समय पर चलती है। लगभग सारी रेलें वातानुकूलित होती है और इनके डिब्बों का रंग भी मनभावन होता है। लॉटरब्रुनेन को झरनों का गढ़ क्यों कहा जाता है? लॉटरब्रुनेन को झरनों का गढ़ कहा जाता है क्योंकि इस क्षेत्र में कम से कम बहत्तर बहत्तर झरने हैं जो ऊंचाई से अपनी अथाह जलराशि नीचे बिखेरते रहते हैं। आइसमीर रेलवे स्टेशन कहाँ स्थित है? यह कितनी ऊंचाई पर स्थित है? आइसमीर रेलवे स्टेशन आल्प्स पर्वत के एक प्रमुख शिखर मोंक के नीचे गुफा में स्थित है। इसकी ऊंचाई 3160 मीटर है। बर्फीली हवा से बचने के लिए पर्यटक क्या-क्या तैयारी करके जाते हैं? बर्फीली हवा से बचने के लिए पर्यटक जैकेट, बर्फ तथा स्कीइंग के जूते, टोपे आदि पहने होते हैं। आल्प्स पर्वत पर कौन-कौन से अनुसंधान केंद्र हुए हैं? आल्प्स पर्वत पर हाई विज्ञान, मौसम विज्ञान तथा खगोल शास्त्र संबंधी अनुसंधान केंद्र बने हुए हैं। इसके आगे यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर था, स्विट्जरलैंड के दो रेलवे स्टेशनों के नाम लिखो, यंगफ्राउयोख और आइसमीर। यहाँ की दो झीलों के नाम लिखो, तुन झील और ब्राइट झील। एस्किमो गाड़ी क्या होती है, उसे कौन खींचते हैं? एस्किमो गाड़ियाँ बर्फ पर फिसलने वाली गाड़ियाँ होती है, यह कुत्तों के द्वारा खींची जाती है। भाषा अध्ययन व्याकरण से कुछ क्वेश्चन दिया हुआ है। यहाँ पे यह प्रत्यय के दो शब्द लिखने के लिए कहा गया था, दर्शन जोड़ य तो बन जाता है दर्शनीय, भारत जोड़ य इसमें बन जाता है भारतीय। और ख नंबर में इसी में दिया हुआ था वान जोड़कर शब्द लिखने के लिए कहा गया था, तो यहाँ पे वान शब्द से बना हुआ है गुणवान, और फिर बल में जोड़वान तो बलवान हो गया, और पहल जोड़वान पहलवान हो गया, दया जोड़वान दयावान हो गया। इस तरह से ये शब्द पूरे किए जा सकते हैं।
और वाक्य बनाने के लिए कहा गया था, दर्शन का वाक्य यहाँ पे बना हुआ है, ईश्वर अपने सच्चे भक्त को दर्शन देते हैं। शिखर, हिमालय पर्वत में अनेक ऊंचे शिखर हैं। संपूर्ण, संपूर्ण रामायण का पाठ फलदायक होता है। पर्यटक, मनमोहक दृश्य देखकर पर्यटक खींचे चले आते हैं। आरामदायक, सूती कपड़े आरामदायक होते हैं। और इसमें एक अंत में दिया हुआ है पर्वतीय स्थल, भारत में अनेक पर्वतीय स्थल हैं। तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह कंप्लीट हो गया है। अगर आप लोगों को हमारा यह वीडियो हेल्पफुल है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो हमारे चैनल में आते रहते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगली वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।